Hi, welcome to iClick Daily Life. For more videos, please like, subscribe and share.
Hello everyone, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ भारत के झंडे से जुड़े कुछ नियम जो आप सबके लिए जानने बेहद ज़रूरी हैं। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत देश आज़ाद हुआ था। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की आधी रात ब्रिटिश सरकार का झंडा नीचे उतरा था। उसी पल भारत का तिरंगा अभिमान से आसमान में लहराया था। इसी दिन हमें ब्रिटिश शासन से आज़ादी मिली थी। भारत को अंग्रेज़ मुक्त कराने में कई महान योद्धाओं ने अपना बलिदान दिया था और कई महान पुरुषों ने देश को आज़ाद कराने में अहम भूमिका निभाई थी। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिलने के बाद हम तभी से हर साल पंद्रह अगस्त को ध्वजारोहण कर आज़ाद दिवस मनाते हैं और शहीद हुए वीर पुत्रों को याद कर उन्हें नमन करते हैं। आज हम आपको हमारे तिरंगे से जुड़े कई सारे नियमों के बारे में बताएंगे। साल दो हज़ार दो से पहले हम सिर्फ और सिर्फ छब्बीस जनवरी यानी गणतंत्र दिवस और पंद्रह अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस के मौके पर ही फहराए जाते थे, लेकिन साल दो हज़ार दो को Indian Flag code में संशोधन किया गया। तब से देश का कोई भी नागरिक कभी भी झंडा फहरा सकता है। आइए जानते हैं तिरंगे से जुड़ी कुछ बातें। झंडा हाथ से काते और बुने गए ऊनी, सूती, सिल्क या खादी से बना होना चाहिए। झंडे का आकार आयताकार होना चाहिए। इसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो का होना चाहिए, यानी तीन रेशो दो का होना चाहिए। केसरिया रंग को नीचे की तरफ करके झंडा लगाया या फहराया नहीं जा सकता।
दूसरा नियम है, आप तिरंगा सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच ही फहरा सकते हैं। झंडे को कभी भी ज़मीन पर नहीं रखा जा सकता जिससे तिरंगे का अपमान हो। झंडे को आधा झुकाकर नहीं फहराया जाएगा, सिवाय उन मौकों के जब सरकारी इमारतों पर झंडे को आधा झुकाकर फहराने के आदेश जारी किए गए हों। सूर्यास्त के पहले तिरंगे को नीचे उतारा जाए। तीसरा नियम है, झंडे को कभी भी पानी में नहीं डुबोया जा सकता। किसी भी तरह फिजिकल डैमेज नहीं पहुंचा सकते। झंडे के किसी भाग को जलाने, नुकसान पहुंचाने के अलावा मौखिक या शाब्दिक तौर पर इसका अपमान करने पर तीन साल तक की जेल या जुर्माना दोनों हो सकते हैं। चौथा नियम है, झंडे का कमर्शियल इस्तेमाल नहीं कर सकते। किसी को सलामी देने के लिए झंडे को झुकाया नहीं जाएगा। अगर कोई शख्स झंडे को किसी के आगे झुका देता हो, उसका वस्त्र बना देता हो या मूर्ति में लपेट देता हो या फिर किसी मृत व्यक्ति, शहीद आर्म्ड फोर्सेस के जवानों के अलावा किसी भी मृत व्यक्ति के शव पर डालता हो तो इसे तिरंगे का अपमान माना जाएगा। पांचवा नियम है, तिरंगे की यूनिफॉर्म बनाकर पहनना गलत है। अगर कोई शख्स कमर के नीचे तिरंगे को कपड़ा बनाकर पहनता हो तो यह भी अपमान है। तिरंगे को अंडरगारमेंट्स, रुमाल या कुशन आदि बनाकर भी इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। छठा नियम है, झंडे पर किसी तरह के अक्षर नहीं लिखे जाएंगे। खास मौकों और राष्ट्रीय दिवसों जैसे गणतंत्र दिवस और स्वतंत्रता दिवस के मौके पर झंडा फहराए जाने से पहले उसमें फूलों की पंखुड़ियाँ रखने में कोई आपत्ति नहीं है। सातवां नियम है, किसी कार्यक्रम में वक्ता की मेज को ढकने या मंच को सजाने में झंडे का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। गाड़ी, रेलगाड़ी या वायुयान की छत, बगल या पीछे के हिस्से को ढकने में यूज़ नहीं कर सकते। झंडे का इस्तेमाल किसी इमारत में पर्दा लगाने के लिए भी नहीं किया जा सकता।
आठवां नियम है, फहराए गए झंडे की स्थिति सम्मानजनक बरकरार होनी चाहिए। फटा या मैला कुचैला झंडा नहीं फहराया जाना चाहिए। झंडा यदि फट जाए, मैला हो जाए तो उसे एकांत में मर्यादित तरीके से पूरी तरह नष्ट कर दिया जाए। नौवां नियम है, यदि झंडे को किसी मंच पर फहराया जाता है तो उसे इस प्रकार लगाया जाना चाहिए कि जब वक्ता का मुंह श्रोताओं की ओर हो तो झंडा उसके दाहिनी ओर रहे। एक तरीका यह भी है कि झंडे को वक्ता के पीछे दीवार के साथ और उससे ऊपर लेटी हुई स्थिति में प्रदर्शित किया जाए। दसवां नियम है, किसी दूसरे झंडे या पताका को राष्ट्रीय झंडे से ऊंचा या उससे ऊपर या उसके बराबर नहीं लगाया जा सकता। इसके अलावा फूल, माला, प्रतीक या अन्य कोई वस्तु झंडे के पोल के ऊपर रखी जाए। तो ये थे हमारे झंडे से जुड़े वो नियम जो हमें सबको मानने चाहिए। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद।